finance से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम Shapoorji Pallonji और Tata Sons के बीच के झगड़े के बारे में वो सब कुछ बताने जा रहे हैं जो आपको पता होना चाहिए। हम जानेंगे दशकों से चले आ रहे business में दरार कैसे आई और एंड में ये business deal कैसे टूटी। तो चलिए शुरू करते हैं। झगड़ा कैसे शुरू हुआ? टाटा और मिस्त्री परिवार के बीच राइवलरी की कहानी ऐसी नहीं है जिसके बारे में बात नहीं की गई है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। कुछ टाइम पहले तक सब कुछ बहुत अच्छा था। दूरदर्शी मिस्टर ratantata ने cyrusmistry में बहुत कुछ देखा और उनका मानना था कि cyrusmistry के पास ग्रेट एम्पायर बनाने और उसे बनाए रखने की शक्ति और दृष्टि थी। उन्होंने खुद को cyrusmistry में देखा और इसीलिए जब 2012 में ratantata 75 वर्ष के हो गए तो उन्होंने cyrusmistry के कंधों पर अपना सारा बोझ डालने का फैसला किया। जाहिर है ये कुछ समय की बात नहीं थी। वो चाहते थे कि मिस्त्री उसी तरह ऑर्गेनाइजेशन को गाइड करें जैसे वो खुद कई सालों से करते आ रहे थे। लेकिन 2016 में चीजें तेजी से बदल गईं जब cyrusmistry को 24 अक्टूबर 2016 को Tata Sons के बोर्ड से चेयरमैन के पद से हटा दिया। यानी 2012 में कंपनी की कमान संभालने के सिर्फ 4 सालों बाद ही मिस्त्री को हटा दिया गया। ऐसा कहा जाता है कि मिस्त्री को रातों रात पद छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था और जब उन्होंने इनकार कर दिया तो उन्हें इमरजेंसी बोर्ड की मीटिंग के बाद निकाल दिया गया और यहीं से सब कुछ सामने आ गया। ratantata और cyrusmistry के बीच के इस झगड़े ने उन दोनों के साथ-साथ business ऑपरेशंस के बीच भी तनाव बढ़ा दिया। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कैसे टाटा अपने अंदरूनी झगड़े को बाहर नहीं आने देते हैं, लेकिन इस झगड़े ने बहुत सी चीजों को बाहर ला दिया। एनटीटी डोकोमो डील, यूके में टाटा स्टील के पोर्ट टैलबॉट प्लांट की प्रपोज सेल ने ratantata और cyrusmistry के बीच मतभेदों को सभी के सामने ला दिया और इस तरह झगड़ा शुरू हुआ। बहुत सारे मुकदमे हुए जिनका समाधान होना अभी भी बाकी है। उसके बाद कई सालों के लिए सब कुछ शांत हो गया। ज्वालामुखी में विस्फोट कैसे हुआ? तनाव फिर से बढ़ गया जब Tatagroup में कथित रूप से 18.4% हिस्सेदारी रखने वाला एसपी ग्रुप अपनी हिस्सेदारी गिरवी रखकर फंड कलेक्ट करना चाह रही थी। मूल रूप से इसका मतलब था कि वो Canadian investor Brookfield asset management को Tata Sons में अपनी हिस्सेदारी गिरवी रखकर 3,750 करोड़ रुपीस का फंड कलेक्ट करना चाह रहे थे। लेकिन प्लेजिंग शेयर के लिए परमिशन लेने की जरूरत होती है। दूसरे मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स और tatasons नहीं चाहते थे कि हिस्सेदारी में बदलाव हो, इसीलिए उन्होंने एसपी ग्रुप को अपने business के लिए एडिशनल कैपिटल के बदले में Tata Sons के किसी भी शेयर को गिरवी रखने से रोकने की कोशिश की।
उन्होंने कहा कि Tatagroup नियमों के अनुसार शेयर होल्डर्स बिना परमिशन के अपनी हिस्सेदारी नहीं बदल सकते। हालांकि Shapoorji Pallonji ग्रुप इस ग्लोबल पैंडेमिक की वजह से अपने कंस्ट्रक्शन बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए फंड कलेक्ट करना चाह रहा था। इसके अलावा इस फंड से एसपी ग्रुप कंस्ट्रक्शन फील्ड में अपने बिजनेस को एक्सपैंड करना चाहता था, क्योंकि महामारी के बाद इस फील्ड में अच्छी ग्रोथ की संभावना थी। दोनों पक्ष अपनी अपनी जगह सही लगते हैं, लेकिन एसपी ग्रुप ने आरोप लगाया है कि Tatagroup ने एसपी ग्रुप को tatasons में अपने शेयर्स को गिरवी रखने से रोकने की कोशिश की है, जबकि मिस्त्री परिवार अपनी निजी हिस्सेदारी बेचकर फंड कलेक्ट कर रहा था। इसीलिए Tatagroup को इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। इसीलिए ये कहा जा सकता है कि दोनों पक्ष अपनी अपनी जगह सही हैं। अब आगे क्या होगा? अब सवाल ये है कि tatasons में एसपी ग्रुप के शेयर्स कौन खरीद सकता है, और अगर Tatagroup खुद ये हिस्सेदारी खरीदने की योजना बना रहा है तो क्या ऐसा करना पॉसिबल होगा? tatasons के आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन यानी एओए में कहा गया है कि अगर tatasons का कोई भी शेयर होल्डर अपने शेयर्स को बेचना चाहता है तो उसे पहले tatasons को ही ये ऑफर देना होगा। एसपी ग्रुप के अनुसार वो शुरू से बातचीत के लिए तैयार हैं और हम्बल वे में Tatagroup से बाहर निकलने के लिए एक बेस्ट सोल्यूशन तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। अब Tatagroup ने अनाउंस किया है कि वो tatasons में एसपी ग्रुप की हिस्सेदारी खरीदेगा। ये देखना दिलचस्प होगा कि Tatagroup ये हिस्सेदारी खरीदने के लिए एसपी ग्रुप द्वारा डिटरमाइंड वैल्यूएशन को कैसे पूरा करता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप स्टॉक मार्केट में स्मार्टली इन्वेस्ट करना सीखना चाहते हैं तो हम आपके लिए लाए हैं एक खास ऑफर, जिसमें आप हमारे सभी कोर्सेज पर 14 दिन का फ्री ट्रायल ले सकते हैं। यानी शुरुआत के 14 दिनों में आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। साथ ही आप सब्सक्रिप्शन को इन 14 दिनों के अंदर कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, इसमें भी आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। 14 दिनों का फ्री ट्रायल लेने के बाद आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब देर कैसी, ऑफर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में अवेलेबल है। Tatagroup की स्थिति भी बहुत बेहतर नहीं है। Tatagroup की कंपनियों के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस पर करीबी नजर रखने से ग्रुप की डेट सिचुएशन का पता चलता है, विशेष रूप से स्टील, ऑटो और पावर बिजनेस जो सबसे ज्यादा अफेक्ट हुए हैं। टाटा स्टील यूके के नाम से यूके में स्टील का बिजनेस पिछले कुछ सालों में 11,000 करोड़ रुपीस के घाटे में चल रहा है और लगातार इसका ऑपरेशन घट रहा है। कुल मिलाकर Tatagroup की बड़ी कंपनीज पिछले 3 सालों में लगभग 1 ट्रिलियन रुपीस के कर्ज में हैं। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस ग्रुप की कुछ बड़ी कंपनीज में से एक है जो आगे रहने में कामयाब रही हैं और बेहतर प्रदर्शन कर रही हैं। फिलहाल तो इस कहानी को एक टेम्पररी स्टॉप देने के लिए टाटा ने बयान जारी किया है कि वो एसपी ग्रुप की हिस्सेदारी खरीदने के लिए कोई जल्दीबाजी नहीं करेगा। वैसे आपको क्या लगता है आगे क्या होगा, हमें कमेंट्स करके बताएं। यहाँ पर हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।